Hello guys, this is Ziya Ul Hasan and you are watching Hasan Art Studio. आज के इस लेक्चर में हम कंप्लीट करने वाले हैं आपके sub school of chapter number three, which name is the Pahari school of miniature painting. So सबसे पहला हमारा uh, सब स्कूल आता है बसोली सब स्कूल। लेकिन हम इसमें जो कवर uh, करने जा रहे हैं वो सिर्फ तीन सब स्कूल कवर करेंगे जो कि वेरी इंपॉर्टेंट हैं, एंड बाकी जो हमारे uh, सब स्कूल बचेंगे उनसे अगर कोई क्वेश्चन बनता है तो हम आपके जो क्वेश्चन आंसर सीरीज़ या एमसीक्यू सीरीज़ लेकर आएंगे हम उसमें उन सारे क्वेश्चन को डिपिक्ट कर देंगे या फिर उनको रख देंगे वहाँ पर, तो आप वहाँ से पढ़ सकते हैं। अभी हम यहाँ पर डिस्क्राइब करने वाले हैं तीन sub school of Pahari school. तो सबसे पहला है यहाँ पर Basohli sub school, Basohli sub school of miniature painting. तो ये पहाड़ी स्कूल का सब स्कूल है और स्कूल का हमने मतलब आपको पहले ही बताया था कि वो स्टाइल है, तो आप यहाँ से उसे ध्यान में रख सकते हैं। देन आता है this style came into existence when Mughal emperor Aurangzeb had restricts all the form of art in his court. जैसा हमने पहले बताया जो मुग़ल राजा था जिसका नाम है औरंगज़ेब, तो औरंगज़ेब ने सारे आर्ट के फॉर्म बैन कर दिए, चाहे डांस हो चाहे पेंटिंग हो, वो उसके कोर्ट में ये सारी चीज़ें बैन हो गई थी क्योंकि वो एक मुस्लिम शासक था और वो कुरान और हदीस से जो है अपना शासन चलाता था। तो उसमें पेंटिंग और जो डांसिंग वगैरह है ये सब बैन है, तो इसलिए वो उसने सब बैन कर दिया। और जो वहाँ के आर्टिस्ट थे वो फिर अपना जीवन यापन और अपना लाइफ जीने के लिए वहाँ से चले गए, और वो आधे चले गए राजस्थान एरिया, आधे चले गए पहाड़ी एरिया, आधे डेक्कन एरिया चले गए। डेक्कन दक्षिण एरिया में आता है पहाड़ी एरिया, उधर साइड आता है, और राजस्थानी राजस्थान के साइड आता है। So in the middle of the seventeen century आपको हमने बताया कि जो हमारा पहाड़ी स्कूल की शुरुआत है वो सेवनटीन सेंचुरी से है, और वो सबसे पहले बसोली स्कूल जो सबसे पुराना स्कूल है जो बसोली स्कूल है, तो in the middle of the seventeen century the court painters artist move towards the hilly states. तो जो सारे कोर्ट आर्टिस्ट थे या पेंटर थे वो हिली स्टेट में अपना मिग्रेंट होने लग गए थे। And they implemented technique technical coordination of various elements of the Mughal style into the art forms previously exist there. तो जहाँ पर जो पुरानी आर्ट थी पहाड़ी एरिया की जो एग्जिस्ट थी वहाँ पर उस आर्ट में उन्होंने मिक्सचर किया मुग़ल स्टाइल का, तो आपकी नई आर्ट सामने आई जिसका नाम है द पहाड़ी स्कूल। और ये हम बात कर रहे हैं बसोली स्कूल जो कि पहाड़ी स्कूल का सब स्कूल है। ये भी आपसे पूछा जा सकता है कि सब स्कूल्स के नाम दे दिए जाएंगे आपको, जैसे अहमदनगर, गोलकोंडा और बसोली और किशनगढ़ नाम दे दिया जाएगा, और आपसे पूछा जाएगा कि इनमें से कौन सा पहाड़ी सब स्कूल है, तो आपको पहचानना है कि पहाड़ी सब स्कूल कौन सा है, तो इसलिए ये भी आपको ध्यान में रखने होंगे।
And the new form of art that came into existence was called sub school of Basohli miniature painting. Although these artists were subservient to their patrons, yet they were fully independent in selecting the subject matter. अब जो ये जो आर्टिस्ट थे ये सब सर्वेंट तो थे अपने किंग्स वगैरह के, बट ये इंडिपेंडेंट भी थे अपने हिसाब से उसकी थीम्स चूज़ करने के लिए जो भी ये पेंटिंग करते थे। जो कोर्ट में था, कोर्ट में तो वो ये वही पेंटिंग बनाते थे जो कि राजा के मन के मुताबिक होती थी, या वो उनको ऑर्डर देता था वो पेंटिंग होती थी, या फिर राजा को खुश करने के लिए पेंटिंग बनाते थे, इसलिए वो कोर्ट से रिलेटेड पेंटिंग होती थी। बट यहाँ पर आपको जो पेंटिंग देखने को मिलेंगी वो कुछ इंडिपेंडेंस थीम भी हैं जो कि उन्होंने खुद की मन से बनाए हैं। And in their new paintings they included only the specific elements of the Mughal style. And जो पेंटिंग थी उन्होंने एलिमेंट्स जो है मुग़ल स्टाइल के लिए जो, जो स्पेसिफिक एलिमेंट्स थे, कुछ स्पेसिफिक एलिमेंट्स थे वो वहाँ के लिए, बाकी का उन्होंने जो ट्रेडिशनल वहाँ का ट्रेडिशन था राज, अ, पहाड़ी एरिया का, वो उन्होंने वहाँ पर यूज़ किया है। और टॉपिक थे पेंटिंग्स के, the painters, uh, started making painting of the abstract themes of the net literary volume such as Rasmanjari, Ramayana, Geet Govind और रागमाला सीरीज़। तो ये उन्होंने फिर अपने मन से यहाँ पर पेंटिंग करना शुरू की है इनसे रिलेटेड। उसके बाद आता है कांगड़ा सब स्कूल। तो कांगड़ा सब स्कूल भी आपका पहाड़ी स्कूल का सब स्कूल है। तो Kangra style, Kangra school is sub school of Pahari school that was patronized by the Rajput ruler between the 17 to 19th century. ये जो कांगड़ा स्कूल है वो राजपूत रूलर्स, जो पहाड़ी एरिया में रूलर्स थे वो भी राजपूत रूलर्स थे। एंड, uh, वो 17 टू 19 सेंचुरी के पैटर्न में इन्होंने काम किया है, जो कि वहाँ के, uh, आर्टिस्ट हैं। And this great art originated in the small hilly region of Guler in, in the lower Himalayas. जैसे हमने बताया हिमालय की तलहटी में या फिर जो, अ, लोअर पार्ट होता है हिमालय का, वहाँ पर इन्होंने पेंटिंग्स की हैं। In the first half of the eighteen century a family of Kashmiri Mughal style painters took shelter at the court of Raja Dalip Singh and their style of miniature evolved as a Kangra style. एक फैमिली थी जो कि मुग़ल, अ, आर्टिस्ट, अ, की फैमिली थी, मतलब मुग़ल कोर्ट में वो काम करते थे, और तो वो आर्टिस्ट यहाँ पर मिग्रेंट होकर के आए राजा दिलीप सिंह के यहाँ पर। राजा दिलीप सिंह ने उनको पैटर्न दिया और वहाँ पर उन्होंने पेंटिंग करना शुरू किया। तो उन्होंने ही कांगड़ा पेंटिंग का, अ, जो डेवलप की Kangra painting. Though the main centres of Kangra paintings are, अब कांगड़ा पेंटिंग के भी, अ, कई सारे सेंटर्स हैं जिसमें आता है Guler, Basohli, Chamba, Nurpur, Bilaspur, Kangra. Later on is style also reach Mandi, Suket, Kullu, Arki, Nalagarh and Tehri Garhwal also and are collective known as the Pahari paintings.
नेक्स्ट आता है Guler sub school. So Guler sub school of miniature painting भी पहाड़ी स्कूल का एक सब स्कूल है। Guler is famous for both type of paintings, individual and subjective. It wonderfully inaugurated the mysteriousness and the beauty of women. यहाँ पर mysteriousness of beauty of women देखने को मिलता है, जैसा कि हमें किशनगढ़ में देखने को मिलता है राजस्थान स्कूल में। And the emotional depictions and disposition of Guler paintings is not seen even in the painting of the Mughal style. तो इससे ज़्यादा इमोशनल पेंटिंग आपको यहाँ तक कि मुग़ल स्कूल के स्टाइल में भी देखने को नहीं मिलती है, मुग़ल स्कूल में भी देखने को मिलती नहीं मिलती हैं, जैसे कि गुलेर में देखने को मिलती है। नेक्स्ट आता है करेक्टरिस्टिक। गुलेर सब स्कूल के जो करेक्टरिस्टिक हैं वो क्या है? Extraordinary tenderness in colour, extraordinary execution of work, wonderful thinness in underlining, emotional delineation and the perspective provided excellence of Gulers and painting. Fawn cloudny clouds, fawn courtney clouds, ये आपका वेरी इंपॉर्टेंट है। फॉन कोटनी क्लाउड्स आपको किस सब स्कूल में देखने को मिलते हैं, तो आप कहेंगे गुलेर सब स्कूल में। And emotional nature characteristic of Guler paintings, ये सारी चीज़ आपको यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी। सो ये हो गए आपके सारे आपके sub school of Pahari school. इससे नेक्स्ट लेक्चर में हम कवर करेंगे आपकी सारी पेंटिंग्स, यानी कि टू पेंटिंग्स ऑफ पहाड़ी स्कूल, क्योंकि आपके पहाड़ी स्कूल में टू पेंटिंग्स दी गई हैं और एक ये छोटा सा आपका एक चैप्टर है पहाड़ी स्कूल, क्योंकि इसे राजस्थानी स्कूल से ही अलग किया गया है, या फिर कह सकते हैं राजस्थानी राजपूत पेंटिंग से ही इसको अलग किया गया है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.